तो आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं the man Becky Lynch से। तो आज मंडे नाइट रॉ के एपिसोड में बैकी लिंच ने ये रिवील कर दिया कि उन्हें इंजरी हो चुकी है समर स्लैम में, और उसके बाद बैकी लिंच ने यह भी कहा कि कुछ टाइम के लिए वो WWE से बाहर जाने वाली हैं। और उसके बारे में WWE ने ऑफिशियल स्टेटमेंट में कंफर्म कर दिया कि बैकी लिंच कुछ महीनों के लिए WWE से आउट ऑफ एक्शन रहेंगी। और बैक स्टेज जो अपडेट आ रही है बैकी लिंच के रिगार्डिंग, उसके अकॉर्डिंग ये बताया जा रहा है कि बैकी लिंच को अभी सर्जरी की ज़रूरत है या फिर नहीं, वो तो नहीं पता, लेकिन यहाँ पर 50-50 मामला है। और हम यही उम्मीद करते हैं कि बैकी लिंच को सर्जरी की ज़रूरत ना पड़े, क्योंकि अगर उन्हें सर्जरी करवानी पड़ती है तो वो 5-6 महीने के लिए WWE से बाहर जाएंगी। अगर सर्जरी नहीं होती तो शायद वो 2-3 महीने बाद ही अपना WWE return कर लें। अब हम चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ जो कि जुड़ी है रोंडा राउजी से। तो आप सब जानते हैं समर स्लैम में रोंडा राउजी ने लिव मॉर्गन से हारने के बाद रेफरीज पर अटैक कर दिया था, क्योंकि मैच की कंट्रोवर्शियल एंडिंग हमें देखने को मिली थी। और WWE ने यहाँ पर रोंडा राउजी को फाइन कर दिया है और सस्पेंड भी कर दिया, यानी कि कुछ टाइम के लिए अब आपको रोंडा राउजी स्मैकडाउन पर देखने को नहीं मिलेंगी। हालांकि आप सब जानते हैं ये सब स्टोरी लाइन का ही पार्ट है, लेकिन अब ये देखना इंटरेस्टिंग रहेगा आखिर किस तरीके से ट्रिपल एच स्मैकडाउन की वुमेन्स डिवीजन को हैंडल करते हैं, क्योंकि स्मैकडाउन की वुमेन्स डिवीजन पिछले कुछ टाइम से काफ़ी ज़्यादा वीक है। नेक्स्ट अपडेट की तरफ चलते हैं और ये जुड़ी है टोमासो चांपा से। तो अगर आपने आज मंडे नाइट रॉ का एपिसोड देखा तो आपको क्लियरली पता चल गया होगा कि triple H finally Tommaso Ciampa को पुश दे रहे हैं। अगर विंस मैकमैहन के अंडर टोमासो चांपा होता है तो शायद उन्हें यूएस टाइटल के लिए मौका भी नहीं मिलता, लेकिन यहाँ पर बताया जा रहा है कि ट्रिपल एच NXT की तरह टोमासो चांपा को मंडे नाइट रॉ पर भी तगड़ा पुश देते हुए नजर आएंगे और टोमासो चांपा में भी हो सकता है नेक्स्ट वीक यूएस टाइटल भी जीत लें। हालांकि अगर वो यूएस टाइटल नहीं जीते तो मुझे लगता है उनकी मिस के साथ राइवलरी की शुरुआत हो सकती है नेक्स्ट वीक से। और काफ़ी अच्छा लग रहा है कि देखकर किसी ऐसे सुपरस्टार को WWE finally push कर रही है जो कि काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड है। नेक्स्ट अपडेट की तरफ चलते हैं और ये जुड़ी है क्लैश एट the castle में होने वाले Roman Reigns and Drew McIntyre के बीच होने वाले undisputed WWE universal championship match से। तो इस मैच को आप सब जानते हैं समर स्लैम के बाद ही WWE ने ऑफिशियल कर दिया है और इसीलिए इस मैच की latest and fresh betting odds भी सामने आ चुके हैं। और जो बैटिंग ऑड्स फिलहाल है उनके हिसाब से रोमन रेंस करंटली फेवरेट है कि वो ड्रू मैकेंटायर को हराकर अपनी अनडिस्प्यूटेड WWE universal championship को रिटेन कर लेंगे। हालांकि बैटिंग ऑड्स का अंतर काफ़ी ज़्यादा नहीं है, जो कि अक्सर हमें रोमन रेंस के मैचेस में देखने को मिलता है कि रोमन काफ़ी हैवीली फेवरेट होते हैं, लेकिन इस केस में ऐसा नहीं है। हालांकि स्टिल अभी clash at the castle event होने में एक महीने से ज़्यादा का टाइम है, तो उस टाइम तक तो काफ़ी ज़्यादा चेंज आपको देखने को मिलेंगे बैटिंग ऑड्स में। नेक्स्ट अपडेट की तरफ बढ़ते हैं और ये जुड़ी है सेथ फ्रिकिन रॉलिंस से। तो आप सब जानते हैं आज मंडे नाइट रॉ के एपिसोड में सेथ रॉलिंस ने कहा कि रिडल तो कुछ टाइम के लिए आउट ऑफ एक्शन जा चुकी है, तो उनकी नज़रें फिर से आ चुकी हैं undisputed universal champion Roman Reigns की तरफ। और ऐसे कहते हैं उन्हें मॉन्टेस फोर्ड आकर इंटरप्ट करते हैं। उसके बाद मैच होता है जहां पर सेथ रॉलिंस विक्ट्री हासिल कर लेते हैं। और यहां पर नोटिस करने वाली बात यह कि स्टिल सेथ रॉलिंस अटेंशन दे रहे हैं WWE universal champion Roman Reigns की तरफ। तो ऐसे में माना जा रहा है कि बहुत जल्द आपको WWE ये मैच करवाती हुई नजर आ सकती है, क्योंकि पिछले कुछ टाइम से लगातार सेथ रॉलिंस हिंट ड्रॉप करें कि वो रोमन रेंस को फेस कर सकते हैं।
मंडे नाइट रॉ पर भी इनका फेस ऑफ हुआ था, तो ऐसे में मान सकते हो कि आप कुछ टाइम बाद आपको eventually Seth Rollins and Roman Reigns के बीच चैंपियनशिप मैच देखने को मिल सकता है। और फिलहाल मुझे लगता है कि CrownJewel वो जगह हो सकती है, क्योंकि Roman Reigns and Brock Lesnar का मैच WWE करवाएगी नहीं, तो ऐसे में Seth Rollins and Roman Reigns Crown Jewel में हो सकता है, क्योंकि रोमन रेंस अब बड़े पेपर व्यूज में अपने टाइटल को डिफेंड करते हैं, तो इसमें CrownJewel WWE के लिए काफ़ी बड़ी डील है, तो वहाँ पर हो सकता है आपको Seth Rollins and Roman Reigns के बीच चैंपियनशिप मैच देखने को मिल जाए। नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी की तरफ चलते हैं, जो कि जुड़ी है रेटेड are superstar as से। तो WWE पिछले कुछ टाइम से जो कि एज के मिस्ट्री वीडियो पैकेजेस दिखा रही थी, उसे देखकर लग रहा था कि एज का कोई हील कैरेक्टर आएगा या फिर कोई ईविल कैरेक्टर देखने को मिलेगा, लेकिन आज मंडे नाइट रॉ पर WWE ने बिल्कुल क्लियर कर दिया कि एज अपने पुराने वाले अवतार में आए हैं। जैसा जजमेंट डे ज्वाइन करने से पहले एज का कैरेक्टर था प्योर बेबी फेस वाला, वैसा ही कैरेक्टर अब हमें देखने को मिलेगा, क्योंकि एज का थीम सॉन्ग भी पुराना वाला वापस आ चुका है। तो ऐसे में मुझे समझ नहीं आया कि वो मिस्टीरियस वीडियो पैकेजेस दिखाने के पीछे का मतलब क्या था। और आज एज ने यह भी क्लियर कर दिया कि वो जजमेंट डे को डिस्ट्रॉय करने वाले हैं। और जैसे कि मैंने आपको बताया रूमर्स के according Finn Balor and Edge के बीच आपको क्लैश एट the castle में मैच देखने को मिलेगा। और अब रूमर्स ये भी आ रहे हैं कि आपको बहुत जल्द बेथ फिनिक्स एज को ज्वाइन करते हुए नजर आ सकती हैं, क्योंकि जजमेंट डे में रिया रिप्ली है, तो ऐसे में एज को भी एक फीमेल सुपरस्टार की ज़रूरत है और वो कोई और नहीं बल्कि उनकी वाइफ बेथ फिनिक्स हो सकती हैं। तो फिर देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगा आखिर किस तरीके से आगे चलकर एज एंड जजमेंट डे की राइवलरी शेप लेती है। और गाइस आज की हमारी ये वीडियो यहीं तक थी, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को लाइक किए बिना तो कहीं मत जाना, और साथ ही साथ आप कर सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन, ताकि आपको हमारे चैनल पर ऐसे WWE से जुड़ी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने को मिलती रहे। तो मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।